बस्पा प्रमूग बहन मायावती ने की आज प्रेस कॉन्फरेंस कहा ब्रामन समेलन से घबरा गए विरोधी कर रहे है तरह तरह के शडियंत्र भाजपा को लिया आड़े हाथ जी हाँ दोस्तों मैं हूँ इंजिनेर स्निहा और आप देख रहे है दधिंग अगर आप हमारे च के अपनी प्रतिक्रिया दे और अपने दोस्तों रिष्टदारों में शयर करना ना भूले बस्पा द्वारा पिछले दिनों से चलाय जा रहे प्रबुद्ध सम्मेलन याने ब्राहमन सम्मेलन आयोध्या मतुरा प्रताबगर अंबेटकर नगर आगरा के सफलता के बाद करेक्रमों में कोरुना के नए-नए कानून लगाये जा रहे हैं ये नियम बस्पा के लिए ही क्यो है ऐसा सवाल उन्होंने किया है इससे समझ में आ रहा है कि भाजपा इन करेक्रमों से डर गई है ऐसा बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्य अद्यक्ष बैनकुमारी माया जी का कहना है उन्होंने आगे कहा कि भाजपा को उसकी हालत खिस्यानी बिल्ली खंबा नोचे इस तरके से हो गई है भाजपा की मानसिक्ता जातिवादी एवं संकीन राजनिती करने वाली है ऐसा बड़ा आरोप उन्होंने लगाया है कासगंज के प्रवुदसमेलन के लेकिन ऐसा करके भाजपा के खिलाफ लोगों का घुसा और बढ़ते जा रहा है ऐसा उन्होंने कहा है भाजपा नेताओ के करेक्रम में कोरुना नियोमों का पालन कदापी नहीं होता बलकि कोरुना नियोमों का उलंगन एवं उसकी धज्य उड़ाई जाती है लेकिन विप प्रजनिती करन कर दिया है ऐसा उनका कहना है उन्होंने आगे कहा कि बसपा का यह प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन अब ना रुकने वाला है ना ही जुकने वाला है बलकि यह सरकार के हर प्रकार के विरोध शोशन और अर्चनों का सामना करते हुए दलित समाच की तरह ही ब्रहमन समाच को भी अब समझ में आ गया कि भाच्पा, दलित, पिछडो, मुस्लिमों के साथ साथ ब्रहमन समाच को भी आत्मसमान और स्वाभी मान से जीने नहीं देना चाहती यहाँ आम चर्चा है ऐसा बहुजन समाच पार्टी की राष्ट्र अद्यक्ष बहन मायावती जीने कहा इस संदर में आप क्या सोचते है कमेंट करके जरूर बताए बने रहे दाथिंग पर जय भी जय भारत बहुजन विचारधारा को घरगर तक पहुचाने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और बेल आइकन क गंटी दवाना ना भुले